नमस्ते and welcome back to my cooking blog. आज मैं शेयर कर रही हूँ फिर से बहुत ही टेस्टी और इजी लंच की रेसिपी, जो कि मैंने काफ़ी सारी लंच की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। तो यहाँ पर मुझे भी आज समझ नहीं आ रहा था कि क्या बनाएँ, फिर मैंने सोचा चलो दाल तो बना ही लेते हैं, उसके बाद देखेंगे। तो यहाँ पर आधे घंटे पहले मैंने दाल को भिगो कर रख दिया था। अरहर की दाल को मैं तुरंत नहीं बनाती हूँ, उससे जो दाल है ना काफ़ी मैशी बनती है और अच्छी बनती है। तो दाल में पानी ऐड करेंगे एक से डेढ़ गिलास के लगभग, स्वाद के हिसाब से नमक और हल्दी ऐड कर देंगे। नॉर्मली जिस तरीके से हम लोग अरहर की दाल बनाते हैं बस वैसे ही अरहर की दाल मोस्टली हफ्ते में पाँच से छः बार तो बनी जाती है। तो ये तो कॉमन चीज़ है जो कि हम लोग अक्सर बनाते हैं। बस चार से पाँच सीटी आने तक इसको रख देंगे। अब रखे हुए थे परवल, तो सोचा चलो परवल की कुछ अलग ही सब्ज़ी बनाते हैं। वैसे मेरे यहाँ पर जो सब्ज़ी मैं बना रही हूँ वही ज़्यादा डिमांड में रहती है। परवल काफ़ी दिन से फ्रिज में रखे थे, मतलब चार पाँच दिन हो ही चुके थे, तो मैंने कहा चलो इसकी अच्छी सी कुछ रेसिपी बना लेते हैं। तो आलू भी निकाल लिए थे। अब मैं परवल को इस तरीके से छीलती हूँ, मतलब जो इसका छिलका है ना पूरी तरीके से नहीं निकालना है, सिर्फ इसको हल्का हल्का कुदेरना टाइप का है। लाइक हम लोग को इसका जो ऊपर का महीन छिलका है ना, हल्का हल्का चाकू लगा के इसको सिर्फ ऐसे इसकी स्किन निकालनी है। कभी-कभी होता है ना कि हम लोग छिलनी से पूरी स्किन निकाल देते हैं, वैसे नहीं, हल्का हल्का इसको इस तरीके से कुदेरेंगे। उससे क्या होगा ना, जो ओरिजिनल परवल का टेस्ट है ना वो सब्ज़ी में आएगा और सब्ज़ी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो क्या आप लोगों के यहाँ ये सब्ज़ी कैसे बनती है मुझे ज़रूर से बता सकते हैं। और भी सब्ज़ी बनाने के क्या-क्या तरीके हैं परवल की, आप मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। वीडियो को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। आलूओं को भी छील लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। अब परवल में ये काफ़ी बीज थे, तो जो बीज वाला परवल है ना उसको मैं निकाल दूँगी, क्योंकि कभी-कभी होता है ना, अगर आपके यहाँ बीज खा में खाना पसंद करते हैं तो आप बीज सहित बना सकते हैं। तो हम इसके पतले पतले एकदम टुकड़े कट कर लेंगे, पतले पतले स्लाइसेस कट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा मोटे ना कट करें क्योंकि इसको थोड़ा सा पकने में समय भी लगता है। तो जैसे जैसे हम इनको काटेंगे ना वैसे ही पानी में डालते जाएंगे, जिससे कि ये काले ना पड़े। और आप देखिए जो मैं दूसरा वाला परवल काट रही हूँ इसमें बिल्कुल भी बीज नहीं है, इसलिए मैंने इसको एज it is cut कर लिया था, मतलब इसमें बीज नहीं हटाया था, इसको ऐसे ही कट कर लिया था। तो ये रेसिपी मेरे यहाँ पे बहुत पसंद आती है। दाल चावल के साथ में ये परवल की भुजिया या फिर परवल की रेसिपी आप जो भी बोल लें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर दाल भी नहीं है ना तो भी आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं। अब जो आलू है ना उनको भी हम लंबे लंबे और थोड़े से पतले स्लाइसेस में कट कर लेंगे, उसीलिए कि ये सब्जियां जल्दी से पक जाएं। तो इसलिए मैंने परवल की भी जो स्लाइस है वो भी पतले ही काटे हैं, आलू को भी नॉर्मल कट किया है। तो इन सबको हम जल्दी जल्दी पानी में डालते रहेंगे जिससे कि ये काले ना पड़े। अब जो मैंने बालों में टॉवल लगा के रखा था उसको भी मैं बालों को सुखा लेती हूँ जब तक कि मैं इनको साइड में रख देती हूँ।
अब हम कढ़ाई चढ़ाएंगे। अब मैं इसको सरसों के तेल में बना रही हूँ, तो मैं इसे दो टेबलस्पून के लगभग तेल ऐड करूँगी। तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करें और सरसों का तेल ही ऐड करें। तेल अच्छे से गर्म हो जाने दें और जब तेल नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा तब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। साथ ही मैंने दो हरी मिर्च ली थी, जिसको मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। थोड़ी सी तीखी हरी मिर्च है, आप इस तरीके से डालिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। लहसुन डालेंगे, तीन से चार लहसुन को मैंने कट कर लिया था। अब इनको एक से दो सेकंड के लिए अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो हमें इसका मीडियम लो ही रखना है टेम्परेचर गैस का। अब हम इसमें प्याज के स्लाइसेस डालेंगे, मतलब पतले पतले स्लाइसेस कट करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो प्याज को डालने के बाद हमें बहुत ओवर कुक नहीं करना है, सिर्फ दो से तीन मिनट ही इसको पकाना है, मतलब प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। देखिए सिर्फ इस तरीके से हल्की सी प्याज सिकुड़ जाए, थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, बस उस उतना ही। अब जो हमने इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल दिया था और आलू और परवल को हम एक साथ डाल देंगे। आप चाहें तो आलूओं को और परवल को अलग-अलग फ्राई करके कर सकते हैं। लाइक पहले आप आलू फ्राई कर लीजिए प्याज के साथ में, फिर परवल डाल दीजिए, नहीं तो आप इसको दोनों को इकट्ठा डाल सकते हैं। इनको अच्छी तरीके से मिला लेंगे और थोड़ी देर के लिए खुले में पकने देंगे, मतलब कि पाँच से सात मिनट। जब पाँच मिनट हो जाएगा तो हम इसको वापस से चला लेंगे, लेकिन गैस का फ्लेम लो रखें, वरना जो हमारी सब्ज़ी है ना नीचे से जलने लगेगी। तब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। वैसे तो बेसिक मसाले ऐड होते हैं लाइक धनिया और हल्दी, सॉरी हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर, लेकिन मैं यहाँ थोड़ा सा मसाले वाला बना रही हूँ तो हल्दी और जीरा पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। लेकिन अगर आप बिल्कुल सिंपल खाना चाहते हैं तो हल्दी और सिर्फ लाल मिर्च और नमक ही ऐड कीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, और स्वाद के हिसाब से नमक, और इन सबको अच्छे तरीके से मिला देंगे। तो ये जो मसाले हैं ना, ये बिल्कुल बेसिक मसाले हैं, इनमें इवन गरम मसाला भी हमने ऐड नहीं किया है। तो ये बहुत ही simple टेस्टी लंच की रेसिपी है। अगर आपको परवल की सब्ज़ी को समझ में नहीं आ रही है ना, तो इस तरीके से बनाएं, और अगर बनाते हैं तो भी मेरे साथ शेयर करें। अच्छे से मिला देंगे और अब हम इसको ढककर पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे, जब तक कि हमारे जो आलू और परवल है ना अच्छी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। आप इसको बीच-बीच में चेक भी कर सकते हैं। जब तक हमारी आलू परवल पक रही है, गैस का फ्लेम मीडियम लो कर दें और लो फ्लेम पर आप इसको पकने दें। दाल भी हमारी यहाँ पर हो गई है, तो दाल के लिए तड़का भी तैयार कर लेते हैं। तो नॉर्मल तड़का जिस तरीके से हम लोग लगाते हैं बस वैसे ही लगाएंगे। तो ऑलरेडी मैं simple लंच की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ। आपको वीडियो कैसी लगती है मुझे ज़रूर से बताएं। वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर दिया करें। और आगे आपको कौन सी रेसिपी चाहिए मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से सजेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर घी अच्छे से मेल्ट हो गया है, अब हम जीरा ऐड कर देंगे और साथ में हींग, अच्छा सा तड़का लगा देंगे। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं कभी-कभी लहसुन को स्किप कर देती हूँ, तो सिंपल ही तड़का लगा देंगे। इसको साइड में रख देंगे।
हमेशा की तरह बाउल में थोड़ा सा धनिया ऐड करेंगे पहले और उसके ऊपर डाल देंगे दाल, जिससे ये बहुत ही टेक्सचर और कलर और टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम चावल भी चढ़ा देते हैं। जब तक चावल हमारे पक रहे हैं, सब्ज़ी को आराम से पाँच सात मिनट हो चुका है, दस मिनट हो गया है। लाइक मैंने बीच में भी इसको अच्छे से चेक कर लिया था, आलू अच्छे से गल जाए, समझिए कि हमारी सब्ज़ी पक गई है। तो इसको मीडियम हाई फ्लेम कर देंगे और इसको मीडियम हाई फ्लेम पर अच्छे तरीके से चला लेंगे, जिससे कि ये थोड़ी सी कुरकुरी हो जाए, क्योंकि और सूखी सूखी सी हो जाए, क्योंकि भुजिया टाइप लगेगी ना तो बहुत ही अच्छी लगेगी। अब बस हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और धनिया के साथ में इसको अच्छे तरीके से मिला देंगे। तो देखिए कितने झटपट से कितनी आसान और बिना मसाले वाली सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। सरसों के तेल में एकदम शुद्ध और बहुत ही टेस्टी भोजन। तो ये देखिए कितना प्यारा कलर टेक्सचर आया है। तो थाली भी लगा लेते हैं, चावल रख लेंगे। वैसे हमारे यहाँ दिन में रोटी जल्दी नहीं खाते हैं तो हम लोग चावल, दाल और सब्ज़ी बस यही खाना प्रेफर करते हैं। तो दाल भी हमारी तैयार है और हमारी परवल आलू की भुजिया। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी लंच की मुझे ज़रूर से बताएँ और आप भी इस भुजिए को ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much, bye bye.